आपने ऐसे मिरर्स देखे होंगे जिसमें हमारा चेहरा हमें बड़ा दिखता है। ऐसे मिरर्स को नॉर्मली हम शेविंग के लिए यूज करते हैं और ऐसे मिरर्स में कॉनकेव मिरर यूज किया जाता है। आपने ऐसा भी मिरर देखा होगा जहां पर कि इमेज काफी छोटा बनता है। इन रियलिटी में अगर प्लेन मिरर होता तो जितना बड़ा इमेज होना चाहिए था उससे काफी छोटा बनता है। इस तरह के मिरर्स आप कार के रियर व्यू मिरर के तौर पर देखते हैं और यहां पर कॉन्वेक्स मिरर यूज किया जाता है। तो देखिए, आपको पता है कि प्लेन मिरर में इमेज ऑब्जेक्ट के साइज का बनता है। मतलब जिस चीज को आप देख रहे हैं मिरर में, ओरिजिनली जो चीज है उसे ऑब्जेक्ट कहा जाता है और जो आप मिरर के थ्रू देख रहे हैं उसे इमेज कहा जाता है। तो प्लेन मिरर जो है, जो नॉर्मल दर्पण है जो हम आईना यूज करते हैं घर में, प्लेन मिरर, उसमें ऑब्जेक्ट का साइज इमेज का साइज बराबर होता है। लेकिन अगर मिरर स्फेरिकल हो, जैसे कि कॉनकेव मिरर हो या कॉन्वेक्स मिरर हो, इस तरह के केसेस में ऑब्जेक्ट का साइज और इमेज का साइज सेम नहीं होता है, अलग-अलग होता है। तो यहां पर कॉन्सेप्ट आता है magnification का। चलिए इसे एक सिंपल एग्जांपल से समझने का कोशिश करते हैं। मान ले आप एक फोटोग्राफ को देख रहे हैं, उस फोटोग्राफ में इस बच्चे की तस्वीर है जो कि उस फोटोग्राफ में 5 सेंटीमीटर का है। अब उसी फोटोग्राफ को अगर एनलार्ज किया जाए, ऐसा एनलार्ज किया गया कि ये बच्चा, इसका जो तस्वीर है ये अब 10 सेंटीमीटर का हो गया, 10 सेंटीमीटर हाइट का हो गया। तो इस केस में हम क्या कहेंगे, यहां पर जो ओरिजिनल ऑब्जेक्ट था, जो ओरिजिनल इमेज था, उसे मैग्नीफाई किया गया, बड़ा किया गया, मैग्नीफाई किया गया और हमें फिर ये वाला इमेज मिला। तो ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस है magnification. हम इसे बड़ा कर रहे हैं और कितना बड़ा हम कर रहे हैं, अगर आप यहां सिंपल लॉजिक लगाएं तो आप समझ पाएंगे। 5 सेंटीमीटर से हाइट अगर 10 सेंटीमीटर हो जाएगा तो हाइट का magnification 2 टाइम्स हुआ। तो इस तरह के केसेस में कहा जाता है कि magnification, हाइट magnification इसका 2 टाइम्स हो गया या 2 हो गया magnification. वेल, तो अगर इसे हम फॉर्मूला से रिप्रेजेंट करने की कोशिश करें तो हम यहां पर कह सकते हैं magnification is equal to finally, finally जो ऑब्जेक्ट बना उसका जो हाइट है, हम हाइट magnification की बात कर रहे हैं, सो जो फाइनली ऑब्जेक्ट बना उसका जो हाइट है फाइनली, और जो ओरिजिनल ऑब्जेक्ट था उसका जो हाइट है, इन दोनों का रेशियो होगा magnification. कैलकुलेट करके देखें, ये सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएगा और फाइनली आपको 2 मिलेगा। तो ये magnification 2 और साथ ही साथ ये पॉजिटिव 2 होगा। ऑब्वियसली पॉजिटिव नेगेटिव पे हम आगे जब मिरर्स पे बात करेंगे तब डिटेल्स में बात करेंगे। तो यहां पर कहा जाता है magnification इज 2।
आप गौर से देखें, ये एक प्योर नंबर होगा, इसका कोई यूनिट नहीं होगा, क्योंकि दो सेम फिजिकल क्वांटिटी 10 सेंटीमीटर हाइट और 5 सेंटीमीटर हाइट, दो सेम फिजिकल क्वांटिटीज का रेशियो है, तो जो यूनिट है वो यूनिट कैंसल आउट हो जाएगा। तो यहां पर इस केस में magnification 2 है, इसका कोई यूनिट नहीं है। अब थोड़ा रियल एग्जांपल देख लेते हैं। ये एक कॉन्केव मिरर है और यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा गया 4 सेंटीमीटर का, इसका इमेज बन रहा है कुछ इस तरह का। इमेज जो बना, इमेज का हाइट है 2 सेंटीमीटर का। हमें यहां पर magnification पता करना है, तो सिंपली हम कह सकते हैं magnification is equal to image का हाइट। यहां पर थोड़ी देर रुकिएगा क्योंकि यहां पर sign convention introduce करना होगा। हम वैसे सिंपली कह सकते हैं magnification is equal to image का हाइट। फाइनली कौन बना? इमेज बना। हम इमेज की magnification की बात कर रहे हैं, इमेज कितना मैग्नीफाई हुआ। यहां पर यह बड़ा तो नहीं हो रहा, छोटा हो रहा, फिर भी आप समझ जाएंगे इसका मतलब क्या होगा। वेल, तो यहां पर magnification, magnification is equal to finally उसका जो हाइट बनेगा which is 2 centimetres. और यहां पर मैं आपको बता दूं, जब भी आप मिरर रिलेटेड कोई भी फॉर्मूला यूज करेंगे, चाहे वो मिरर फॉर्मूला हो या magnification formula हो, आपको sign convention follow करना होगा। तो यहां पर अगर हम sign convention follow करें तो sign convention हमें यह कहता है कि ऊपर या नीचे अगर आप किसी डिस्टेंस को मेजर कर रहे हैं, जैसे हाइट मेजर करने के लिए हमें ऊपर इस तरह से या नीचे इस तरह से मेजर करना होगा, तो उसका मेजरमेंट principal axis से होगा। ये जो है ये centre of curvature, principal focus और पोल होते हुए जो स्ट्रेट लाइन है, इस स्ट्रेट लाइन को principal axis कहा जाता है। तो principal axis से हमें मेजर करना होगा। तो यहां पर देखिए इसका हाइट हम मेजर कर रहे हैं इस डायरेक्शन में, principal axis से इस डायरेक्शन में हम मेजर कर रहे हैं, हमें मिल रहा है ये 4 सेंटीमीटर का है। अब दूसरे केस में आप देखिए, इसे जब हम मेजर कर रहे हैं इसके हाइट को, तो हम नीचे की तरफ बढ़ रहे हैं principal axis से। That mean that mean जो sign convention कहता है वो sign convention ये कहता है कि अगर आप ऊपर की तरफ मेजर कर रहे हैं तो उसे आप पॉजिटिव कंसीडर करें, और अगर आप principal axis से नीचे की तरफ मेजर कर रहे हैं तो आप उसे नेगेटिव कंसीडर करें। अब आप magnification पता कीजिए, तो यहां पर magnification आएगा negative 2 centimetres divided by 4 centimetres. Obviously this is positive 4 centimetre. तो आप कैलकुलेट करेंगे, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएगा, कैलकुलेट करने से आपको मिलेगा ये नेगेटिव हाफ। वेल, जब भी magnification का वैल्यू आपको मिला, यहां पर नेगेटिव हाफ मिला, इसे दो पार्ट में हमेशा तोड़ लीजिएगा। एक तो इसका साइन, ये साइन, साइन एक स्पेशल चीज इंडिकेट करेगा, पॉजिटिव या नेगेटिव, और दूसरा इसका जो एब्सोल्यूट वैल्यू है, इसका जो एब्सोल्यूट वैल्यू है, एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब साइन छोड़ के जो वैल्यू है, ये दोनों ही आपको दो अलग-अलग तरह का इंफॉर्मेशन देगा। पहला इंफॉर्मेशन देखते हैं, साइन आपको क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है। यहां पर नेगेटिव साइन आपको क्या बता रहा है। वेल, ये नेगेटिव साइन आ कब सकता है? जब इन दोनों जो रेशियो में दो टर्म्स हम यूज कर रहे हैं, इन दोनों में से एक पॉजिटिव हो और दूसरा नेगेटिव हो, कोई भी पॉजिटिव हो दूसरा नेगेटिव हो, तो फिर हमें यहां पर नेगेटिव साइन मिलेगा। एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव का मतलब क्या होगा? Sign convention के हिसाब से जो पॉजिटिव है वो ऊपर की तरफ होगा principal axis से, और जो नेगेटिव है वो sign convention के हिसाब से क्या होगा, वो principal axis से नीचे की तरफ होगा। इसका मतलब ये नेगेटिव साइन हमें तभी मिल सकता है जब image और object opposite direction में हो। Object जिस डायरेक्शन में है उसके अपोजिट डायरेक्शन में image बने, मतलब वो इन्वर्टेड अगर बने, तब जाके यहां पर नेगेटिव साइन हमें मिलेगा। तो ये नेगेटिव साइन इंडिकेट करता है कि image इन्वर्टेड है। अब ये जो एब्सोल्यूट वैल्यू है, इस वैल्यू को आप गौर से देखें, ये वन से जब छोटा होगा तो ये क्या इंडिकेट करेगा? ये एक रेशियो है। देखिए ये टू जो है, अभी साइन को आप भूल जाइए, ये टू डिवाइडेड बाई फोर मैं लिख रहा हूं यहां पर, चूंकि एब्सोल्यूट वैल्यू के साथ हम डील कर रहे हैं, साइन का तो बात हमने कर लिया है। ये जो टू डिवाइडेड बाई फोर है, ये टू क्या है? ये टू है image का साइज, ये फोर क्या है? ये object का साइज है, ये object का साइज है और ये image का साइज है। वन से छोटा वैल्यू लेस देन वन हमें तभी मिल सकता है जब कि image less than one, magnification का वैल्यू लेस देन वन, साइन छोड़ के एब्सोल्यूट वैल्यू की बात कर रहे हैं, लेस देन वन, ये जो एब्सोल्यूट वैल्यू है हाफ, साइन को अभी भूल जाइए, साइन वाला काम हो गया, ये हाफ, ये वन से छोटा तभी हो सकता है जब कि image object से छोटा बने, क्योंकि image न्यूमरेटर में है, image साइज, image का हाइट, और object का साइज डिनोमिनेटर में है, तो object का साइज जब, जब बड़ा होगा image से, उस समय हमें magnification का न्यूमेरिक वैल्यू या एब्सोल्यूट वैल्यू मुझे कहना चाहिए, एब्सोल्यूट वैल्यू वन से छोटा आएगा। तो इस केस में magnification is negative half, negative sign बता रहा है image इन्वर्टेड होगा, और ये वन से छोटा वैल्यू, ये जो हाफ है, ये बता रहा है कि image छोटा बनेगा, object से छोटा बनेगा image. इसी तरह का एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहां पर, यहां पर object को सेंटर ऑफ कर्वेचर में रखा गया, तो जो image बनता है, इससे पहले पिछले वीडियोस में हमने देखा था, जो image बनता है वो सेम साइज का होता है, यहां पर दोनों चार सेंटीमीटर का है, तो sign convention के हिसाब से इसे नेगेटिव फोर हम कंसीडर करेंगे। अब magnification अगर आप देखें तो magnification is equal to जो object का साइज है नेगेटिव फोर सेंटीमीटर, माफ कीजिएगा जो image का साइज है डिवाइडेड बाय जो object का साइज है, तो यहां से आपको नेगेटिव वन वैल्यू मिलेगा। ये नेगेटिव साइन आपको ये बताएगा कि जो image है ये इन्वर्टेड है, object के डायरेक्शन में नहीं है, अपोजिट डायरेक्शन में है, और ये वन ये बताएगा आपको कि object का साइज और image का साइज एग्जैक्टली सेम है। ये वो स्पेशल केस है जब एक कॉन्केव मिरर के सामने उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर में ऑब्जेक्ट को रखा जाता है तो उसका इमेज जो है ठीक उस, उसी, उसी पॉइंट में बनता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर में ही बनता है, लेकिन वो इन्वर्टेड बनता है और साथ ही साथ उसका साइज जो है वो एग्जैक्टली सेम होता है ऑब्जेक्ट के साइज के। इमेज का साइज ऑब्जेक्ट का साइज बिल्कुल सेम होता है, इसीलिए magnification का वैल्यू वन आया। अब थोड़ा चेंज कर लेते हैं सिनेरियो को। यहां पर ऑब्जेक्ट तो वही है, थोड़ा हमने हटा के इसे प्लेस किया है। अब देखिए ये जो इमेज बन रहा है ये इमेज अब बड़ा बन रहा है। यहां पर आपको 8 सेंटीमीटर को नेगेटिव कंसीडर करना होगा क्योंकि ये नीचे की तरफ है, principal axis से नीचे की तरफ हम मेजर कर रहे हैं। ये 4 सेंटीमीटर ऑब्वियसली पॉजिटिव है। तो magnification is equal to image size 8 centimetres, negative 8 centimetres, object size 4 centimetres, तो यहां से आपको मिलेगा नेगेटिव 2। तो यहां पर magnification नेगेटिव 2 है। ये जो नेगेटिव साइन है ये बताएगा कि इमेज जो है इमेज इन्वर्टेड है, और ये 2 जो है ये 2 आपको इंडिकेट करेगा कि magnification 2 टाइम्स हुआ, मतलब इमेज जो है ऑब्जेक्ट से बड़ा होगा और डबल साइज का होगा, 2 टाइम्स साइज का होगा। उसी तरह से अगर हम एक कॉन्वेक्स मिरर का केस कंसीडर करें, ऑब्जेक्ट वही है, अब हम इसका इमेज देख रहे हैं कहां पर बन रहा है, यहां पर इमेज बना है, तो दोनों ही केसेस में देखें हम इसे पॉजिटिव कंसीडर करेंगे, ऊपर की तरफ है। यहां पर magnification देखें आपको मिलेगा इमेज, ये वाला इमेज है, 2 सेंटीमीटर इमेज का हाइट डिवाइडेड बाय ऑब्जेक्ट का हाइट, तो आपको सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, तो आपको मिलेगा वन हाफ, वन हाफ magnification के तौर पे आपको मिला, और ये पॉजिटिव वन हाफ आपको मिलेगा यहां पर, प्लस वन हाफ। ये पॉजिटिव साइन आपको ये बता रहा है कि इमेज जो है ये इरेक्ट है, सीधा है, उल्टा नहीं है, और ये हाफ आपको ये बता रहा है कि उसका magnification हाफ टाइम्स हुआ, मतलब उसका साइज हाफ हो गया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि magnification को अगर हम फॉर्मूला में रिप्रेजेंट करें तो किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। इसके लिए सबसे पहले चलिए मानते हैं कि ये जो हाइट है, ऑब्जेक्ट का हाइट, ये h है, और जो इमेज का हाइट है ये h डैश है। तो फिर जैसे कि हमने अब तक बात किया, यहां से ये क्लियर है कि magnification होगा height of image divided by height of object, यहां तक तो हमें पता है। अब देखिए इसके लिए एक और फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं, वो फॉर्मूला है नेगेटिव ऑफ, इस नेगेटिव साइन को मत भूलिएगा, negative of v divided by u। यहां पर v है इमेज डिस्टेंस, मिरर से इमेज तक का डिस्टेंस, और u है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, मिरर से ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस। वेल, अगर इस v की बात करें तो ये v है इस मिरर का जो पोल है, सेंट्रल पार्ट है, जो सेंट्रल पॉइंट है मिरर के सरफेस में, उस पोल से इस इमेज तक का डिस्टेंस, ये हो गया v इमेज डिस्टेंस, और पोल से ऑब्जेक्ट तक का जो डिस्टेंस है ये हो गया ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, जिसे कि u से हम रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन ध्यान दें, जब आप magnification के लिए ये फॉर्मूला यूज करेंगे उस समय v का जो भी वैल्यू होगा वहां पर sign convention आपको फॉलो करना होगा और u का भी जो वैल्यू होगा वहां भी sign convention आपको फॉलो करना होगा। Sign convention ये कहता है कि जो भी parallel to principal axis है, ये देखिए ये principal axis है, जो भी parallel to principal axis आप डिस्टेंसेस मेजर कर रहे हैं, जैसे कि v को कर रहे हैं, u को कर रहे हैं, वो पोल से करना होगा आपको। और साथ ही साथ जो positive direction of x axis है इसे पॉजिटिव और negative direction of X axis में इसे निगेटिव कंसीडर करना होगा। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं कि ये u जो है, ऑब्जेक्ट जो है, इसे मान ले कि 6 सेंटीमीटर दूर रखा गया मिरर से, पोल से 6 सेंटीमीटर दूर है, और ये इमेज बन रहा है 3 सेंटीमीटर दूर मिरर से, पोल से यहां तक का डिस्टेंस 3 सेंटीमीटर। तो यहां पर अगर आप magnification पता करेंगे तो सिंपली इन वैल्यूज को डायरेक्टली मत पुट कीजिए, यहां पर आप sign convention पहले फॉलो कीजिए। Sign convention के हिसाब से इस डायरेक्शन में मेजरमेंट पॉजिटिव होगा तो ये प्लस थ्री सेंटीमीटर हो जाएगा, और इस डायरेक्शन में मेजरमेंट निगेटिव कंसीडर करेंगे तो ये निगेटिव सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा। अब अगर आप magnification देखें तो आप पाएंगे magnification is equal to negative of v का वैल्यू है थ्री सेंटीमीटर्स, पॉजिटिव थ्री सेंटीमीटर्स, और u का वैल्यू है निगेटिव सिक्स सेंटीमीटर्स। तो यहां से निगेटिव साइन ये कैंसिल हो जाएगा और आपको magnification के तौर पे मिलेगा पॉजिटिव हाफ। ये पॉजिटिव साइन आपको बता रहा है कि इमेज जो है ये इरेक्ट है, सीधा है, उल्टा नहीं है, और ये हाफ आपको बता रहा है कि इमेज आधा हो गया। वेल, अब इस नॉलेज के साथ चलिए एनसीईआरटी में दिया हुआ कुछ एग्जाम्पल्स हम सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले 10.1, इसका पहला पार्ट हमने पिछले वीडियो में मिरर फॉर्मूला वाले वीडियो में हमने सॉल्व किया है, तो अभी सेकंड पार्ट पे हम बात करेंगे। इस पार्ट के लिए इंपॉर्टेंट जो चीज है वो यही है कि एक, ये एक कॉन्वेक्स मिरर है और इससे, इससे 5 मीटर दूर एक यहां पर एक ऑब्जेक्ट को रखा गया, एक बस है, बस ऑब्जेक्ट है। तो ये जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है ये 5 मीटर का है, लेकिन ध्यान दें sign convention के हिसाब से इसे हम नेगेटिव 5 मीटर कंसीडर करेंगे। हमें इमेज का पोजीशन पता करना है, जो कि लास्ट वीडियो में हमने पता कर लिया है। इमेज का पोजीशन यहां पर ये 1.15 मीटर है, इमेज का पोजीशन ये हमने पिछले वीडियो में पता किया है। इस वीडियो में हम सिर्फ पता करेंगे इमेज का नेचर एंड साइज। थोड़ा सा रिपीट हो गया क्वेश्चन, इसे ध्यान दीजिएगा। यहां हमने पिछले क्वेश्चन में, पिछले वीडियो में हमने इसे सॉल्व किया था, पोजीशन ऑफ इमेज पता कर लिया था, जो कि वन पॉइंट पॉजिटिव 1.15 मीटर है, जो कि नियरली यहां पर सिचुएटेड होगा। आज हम क्या करेंगे इस वीडियो में, अभी पता करेंगे nature and size of the image, जिसके लिए हमने जो पढ़ा अभी तक magnification के बारे में वही नॉलेज काफी हो जाएगा। वेल, तो अभी आप देखिए, अगर मैं magnification का फॉर्मूला यहां पर यूज करता हूं तो magnification को मैं कह सकता हूं नेगेटिव we over you. यहां पर h dash divided by h को यूज नहीं कर सकते हम लोग, क्योंकि, क्योंकि ये जो h dash है इसके बारे में हमारे पास कोई भी नॉलेज नहीं है।
तो अब यहां से नेगेटिव v ओवर u ये वैल्यू अगर हम पुट करें तो फिर हम magnification पता कर सकते हैं। वेल, ये जो इमेज बन रहा है इस पॉइंट में बनेगा, तो यहां पर v जो है हमने लास्ट वीडियो में पता लगाया था, ये होगा 1.15 मीटर। तो sign convention के हिसाब से ये पॉजिटिव हो जाएगा, इस डायरेक्शन में, पॉजिटिव डायरेक्शन में मेजर कर रहे हैं हम, और u का वैल्यू नेगेटिव 5 मीटर है। तो अभी वैल्यूज को पुट करें, सो ये हो जाएगा नेगेटिव v का वैल्यू है positive 1.15 metre divided by u का वैल्यू है नेगेटिव 5 मीटर। ये नेगेटिव साइन यहां से कैंसिल कर दे, आप कैलकुलेट करें तो आपको मिलेगा ये होगा positive 0.23, magnification is positive 0.23। ये आपको क्या बता रहा है? सबसे पहले तो देखिए पॉजिटिव साइन क्या बताएगा, पॉजिटिव साइन बताएगा कि इमेज जो है ये सीधा बनेगा, इरेक्ट बनेगा। और ये जो वैल्यू है 0.23 ये बताएगा कि जो इमेज बन रहा है ऑब्जेक्ट का कितना टाइम्स बन रहा है। तो ऑब्जेक्ट का 0.23 टाइम्स बनेगा या फिर कहें 23% बनेगा। सो लगभग लगभग 1/4 जो ऑब्जेक्ट है उसका 1/4 साइज होगा, लगभग लगभग 0.25 होता है तो 1/4 हम डायरेक्टली कहते हैं, ये लगभग लगभग 1/4 हो रहा है। तो यहां से हम कह सकते हैं कि इमेज जो है ये डिमिनिश्ड होगा, छोटा होगा, डिमिनिश्ड होगा, डिमिनिश्ड इन साइज, क्योंकि, क्योंकि ये जो वैल्यू है this value is less than 1, clearly it is less than 1, तो ये बता रहा है ये डिमिनिश्ड है। साथ ही साथ लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि इमेज जो है ये पीछे बन रहा है मिरर से, तो ये ऑब्वियसली ये रियल इमेज नहीं होगा, ये वर्चुअल इमेज होगा। सो, ये वर्चुअल इमेज है, डिमिनिश्ड इन साइज है, कितना डिमिनिश्ड है, 0.23 टाइम्स बन गया है ऑब्जेक्ट का, और ये पॉजिटिव साइन बता रहा कि ये इरेक्ट है, इमेज इरेक्ट है, सीधा है। वेल, ये तो दूसरा पार्ट जो बाकी था उसे हमने सॉल्व कर लिया। मैं फिर से बता दूं कि ये जो एग्जाम्पल है इसका जो फर्स्ट पार्ट है, ये जो हमने डिराइव किया, ये जो पता लगाया है, कैलकुलेट किया, ये पिछले वीडियो में हमने किया है, मिरर फार्मूला वाले वीडियो में। अब अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं, 10.2। 10.2 में ये जो फर्स्ट पार्ट है इसका, इसे भी हमने मिरर फार्मूला वाले जो वीडियो है उसमें हमने सॉल्व कर लिया है। सेकंड पार्ट पे अभी ध्यान देते हैं हम लोग। चलिए, यहां पर ऑब्जेक्ट को जो है इस कॉन्केव मिरर से 25 सेंटीमीटर दूर प्लेस किया गया है। यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है u, that is 25 centimetre, और ऑब्वियसली sign convention के हिसाब से ये नेगेटिव हो जाएगा। और लास्ट वीडियो में हमने ये पता लगाया था कि इमेज डिस्टेंस जो है नेगेटिव 37.5 मीटर है, मान लेते हैं यहां पर है वो, यहां पर इमेज बन रहा है, अब हम क्या करेंगे, nature and size of the image हमें पता करना है। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि जो ऑब्जेक्ट है ये 4 सेंटीमीटर का है, 4 सेंटीमीटर हाइट का ऑब्जेक्ट है। हमें, हमें इमेज का एग्जैक्ट साइज पता करना होगा क्योंकि यहां पर एग्जैक्ट साइज ऑब्जेक्ट का बता दिया गया है और उसका नेचर पता करना होगा। वेल, यहां पर, यहां पर गौर करें कि magnification का फॉर्मूला हमने क्या देखा है, h dash divided by h, that mean image का हाइट डिवाइडेड बाय ऑब्जेक्ट का height, that is also equal to negative v over u. ठीक है, अब आप गौर करें, आप अगर, आप अगर h डैश पता कर रहे हैं तो आप कैसे पता कर सकते हैं? सबसे पहले magnification पता कर ले, इस वाले पार्ट से आप magnification पता कर ले, फिर उस वैल्यू को इसके साथ इक्वेट करके h dash divided by h के साथ इक्वेट करके आप पता कर ले h डैश का वैल्यू कितना है, या फिर, या फिर इसे, इसे पूरा एक साथ यूज करते हुए आप डायरेक्टली भी पता कर सकते हैं। वेल, इस वाले इक्वेशन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, h dash is equal to negative v over u into h। ये h जो है इस साइड में जाके न्यूमरेटर में चला जाएगा। अब वैल्यूज को अगर मैं पुट करता हूं यहां पर, नेगेटिव v का वैल्यू जो है ये हो जाएगा नेगेटिव 37.5 सेंटीमीटर, ठीक है, v हो गया ये, u है नेगेटिव 25 सेंटीमीटर और h जो है ये है 4 सेंटीमीटर। तो यहां से सबसे पहले नेगेटिव नेगेटिव साइन कैंसिल हो गया, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, और अब कैलकुलेट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए नेगेटिव 25 into 1.5 is 37.5, 25 का डेढ़ गुना होता है 37.5। सो यहां पर 1.5 नेगेटिव 1.5 नेगेटिव 1.5 इंटू 4 सेंटीमीटर इंटू 4 सेंटीमीटर, तो आपको मिलेगा ये हो जाएगा नेगेटिव 6 सेंटीमीटर। तो यहां पर ये जो नेगेटिव साइन है ये क्या बताएगा, ये बताएगा कि इमेज जो है, ये नेगेटिव साइन ये बताएगा जो इमेज है वो नीचे की तरफ बनेगा। ये नेगेटिव साइन वही बता रहा है, sign convention के हिसाब से वो ये बता रहा है कि वो नीचे बनेगा और 6 सेंटीमीटर उसका हाइट होगा, ये उसका हाइट है। सो इमेज कुछ ऐसा बनेगा, 6 सेंटीमीटर का तो होगा लेकिन वो नीचे की तरफ बनेगा। sign convention के हिसाब से इसे हम नेगेटिव 6 सेंटीमीटर मानेंगे। सो इस तरह से आ, अगर आप देखें तो और भी अगर इंफॉर्मेशन हम यहां से पता करें तो ये ऑब्वियसली रियल, रियल इमेज बनेगा क्योंकि इसी पार्ट से हम उस चीज को बता सकते हैं। ये पार्ट जो है, ये पार्ट ये बता रहा है कि इमेज कहां पर बन रहा है। मिरर के पीछे बनने से वो वर्चुअल इमेज होता, मिरर के पीछे नहीं बन रहा है, सामने बन रहा है, तो वो रियल इमेज है। इसी पार्ट से जो हमने पिछले वीडियो में पता किया था, इसी पार्ट से हम ये कह सकते हैं कि वो रियल है। साथ ही साथ वो एनलार्ज्ड है, बड़ा हो गया है, हमने प्रॉपर साइज पता कर लिया तो अब एनलार्ज्ड कहने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमने एग्जैक्ट साइज इसका बता दिया है। ये एनलार्ज्ड हो गया है, बड़ा हो गया है और साथ ही साथ ये इन्वर्टेड है। ये नेगेटिव साइन बता रहा कि ये इन्वर्टेड है। तो इस तरह से हमने एग्जाम्पल 10.1 और 10.2 को भी सॉल्व कर लिया, पूरा का पूरा अब सॉल्व हो गया ये।
तो आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगले वीडियो में अब हम शुरू करने वाले हैं रिफ्रैक्शन। उस वीडियो का लिंक आपको यहां पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, यहां क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि पूरा प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आई होप कि अगले वीडियो में जरूर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।